वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज हम ये जानेंगे कि सिविल केस कैसे फाइल करें और उसके साथ क्या-क्या लगाना ज़रूरी है। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आज हम ये जानेंगे कि सिविल केस को कैसे फाइल करें और उसके साथ क्या-क्या लगाना ज़रूरी होता है। जब हम केस तैयार करते हैं तो सबसे पहले केस की इंडेक्स बनती है। हमने जो भी डॉक्यूमेंट कोर्ट में प्रोड्यूस करने होते हैं उसकी एक डिटेल में इंडेक्स दी जाती है। उसके बाद कोर्ट फी लगती है। उसके बाद आता है सूट, और सूट के साथ ही एक एफिडेविट भी लगता है। अगर आपने स्टे की एप्लीकेशन लगानी है ऑर्डर 39 रूल 1 एंड 2 सीपीसी की, तो वो तैयार होगी, फिर एप्लीकेशन का एफिडेविट लगेगा। अगर एटीसीपीसी की एप्लीकेशन है या कोई भी एप्लीकेशन है सूट की तो यही लगा देंगे। इसके बाद ऑर्डर 4 रूल 1 के सीपीसी में ये प्रोविज़न किया गया है कि कोर्ट में जो दावा डलेगा उसकी डुप्लीकेट कॉपी ज़रूर लगाएंगे। उसके साथ इसकी डुप्लीकेट कॉपी भी लगाई जाती है। डुप्लीकेट कॉपी प्लेंट के बाद लगाई जाती है और उसके बाद पावर ऑफ अटॉर्नी लगाई जाती है। कई कोर्ट्स में डुप्लीकेट कॉपी प्लेंट की लास्ट में भी लगाई जा सकती है। पावर ऑफ अटॉर्नी इसीलिए लगाई जाती है कि मैं अपने बिहाफ पर इस एडवोकेट को नियुक्त करती हूँ। पावर ऑफ अटॉर्नी के बाद एड्रेस फॉर्म लगती है। उसके बाद लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट लगती है। जो भी डॉक्यूमेंट लगाने हैं उसकी डिटेल लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट में बनती है और फिर उसी की सीक्वेंस वाइज डॉक्यूमेंट कोर्ट में लगा दिए जाते हैं। उसके बाद प्रोसेस फ़ी आ जाती है। प्रोसेस फ़ी के साथ समन लगते हैं। एक पार्टी को दो समन लगते हैं। एक कॉपी कोर्ट में रहती है और दूसरी कॉपी व्यक्ति को भेज दी जाती है। इसके साथ एक Civil Suit की कॉपी भी लगेगी। अगर आपने किसी को समन पोस्ट करने हैं तो आप एनवलप लगाकर पोस्ट ऑफिस में भी पोस्ट कर सकते हैं। ये होता है Civil Suit का पूरा प्रोसेस। तो आई होप दोस्तों आप ये समझ गए होंगे कि कोर्ट में Civil Suit कैसे दायर किया जाता है। ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।